हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं हूं Neeraj rai और स्वागत है आपका PHARMAHUTS में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ कॉमन IV fluids के बारे में जो कि ज़्यादातर यूज किए जाते हैं। वीडियो को बनाने से पहले इतना बता दें कि ये छोटा सा वीडियो है, केवल ये देखने के लिए बनाया गया है कि क्या इसमें कुछ रिस्पॉन्स आता है। अगर अच्छा रिस्पॉन्स आता है इस वीडियो पर तो IV fluids के बारे में एक बड़ा सा डिटेल सा वीडियो अच्छा सा बनाया जाएगा। तो चलिए देखते हैं आज के वीडियो में वो सारे IV fluids जो कि कॉमनली यूज किए जाते हैं उनके बारे में कुछ जानते हैं। तो इसमें अगर हम बात करें कि कॉमनली कौन-कौन से यूज किए जाते हैं तो पहला तो नॉर्मल सलाइन NS ज़्यादातर यूज किया जाता है, दूसरा DNS या डेक्सट्रोज नॉर्मल सलाइन यूज किया जाता है और इसी का कुछ supplement D5, D10 and D25 use किया जाता है। Commonly D5 and D10 use किया जाता है, D25 rare case में यूज किया जाता है। उसके बाद रिंगर लैक्टेट सोल्यूशन RL जिसको हम बोलते हैं, ज़्यादातर प्रेफर किया जाता है डॉक्टर्स के द्वारा और कॉमनली ये सब यूज किए जाते हैं। जबकि अगला है mannitol solution. Mannitol solution rare case में यूज किया जाता है, किसी किसी विशेष परिस्थिति में यूज किया जाता है। आगे बताऊंगा कि कहाँ पे यूज किया जाता है इसका। तो बात करते हैं सबसे पहले NS के बारे में। NS मतलब नॉर्मल सलाइन, फिगर आप देख सकते हैं, नॉर्मल सलाइन बोलते हैं। और इसका जो कंपोजिशन होता है इसमें अगर हम NS का 100 ml देखें तो उसमें 0.9 ग्राम NaCl होता है, मतलब 0.9% NaCl होता है। कहने का मतलब अगर हम 1000 ml की बोतल दे रहे हैं तो 1000 ml की बोतल में लगभग 9 ग्राम, एक्चुअली लगभग नहीं, एक्यूरेट 9 ग्राम जो है NaCl, मतलब NaCl का मतलब नमक होगा, ठीक है। मतलब आप वाटर फॉर इंजेक्शन ले लीजिए, उससे वाटर फॉर इंजेक्शन से ये बनता है, उसमें नौ, एक हज़ार एम एल वो होना चाहिए और नौ, उसमें 9 ग्राम जो है NaCl होना चाहिए, तो आपका एक नॉर्मल सलाइन बनता है, ठीक है। इसको IV दिया जाता है। चलिए देखते हैं इसका यूजेस क्या-क्या होता है। तो सबसे पहला मैं आपको बताऊं कि जितने भी ज़्यादातर यूज किए जाते हैं मैनिटॉल सोल्यूशन को छोड़ करके जितने भी सोल्यूशन यूज किए जा रहे हैं वो मेनली डिहाइड्रेशन में यूज किए जाते हैं। तो डिहाइड्रेशन का मतलब क्या होता है, डी का मतलब अलग हो जाना, हाइड्रेशन मतलब वाटर, मतलब बॉडी के अंदर में मेनली जब वाटर का लॉस होता है तो उसे हम डिहाइड्रेशन बोलते हैं। तो क्योंकि वाटर का जब लॉस होगा तो हमारे बॉडी में प्योर वाटर तो होता नहीं है, उसमें इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं, एसिड बेसेस होते हैं। और अब सोच लीजिए कि अगर आपके बॉडी से वाटर लॉस होगा, मतलब आपका डिहाइड्रेशन होगा, तो आपका इलेक्ट्रोलाइट भी कम हो जाएगा, आपके में एसिड बेस बैलेंस जो है वो ख़राब हो जाएगा। तो इन सबको मेंटेन करने के लिए नॉर्मल सलाइन दिया जाता है, खास करके डिहाइड्रेशन में जब आपका ज़्यादा ब्लड बह गया हो या आपको डायरिया हो गया हो, वोमिटिंग ज़्यादा हो रही हो जैसे कॉलरा इत्यादि में, तो नॉर्मल सलाइन देते हैं, ठीक है, इस चीज़ में। लेकिन आपको बताऊं कि आगे और भी बहुत सारे सॉल्यूशंस हैं, और वहाँ पे आपको बताऊंगा कि ज़्यादातर किन का यूज़ होता है। तो ये तो हो गया डिहाइड्रेशन में नॉर्मल सलाइन का यूज़ करते हैं। उसके बाद कभी-कभी जैसे घाव है तो घाव को धोने के लिए भी NS का Use किया जाता है, नॉर्मल सलाइन का Use किया जाता है। और दूसरा कि बहुत सारे ऐसे इंजेक्शन्स होते हैं जो बहुत ज़्यादा कंसंट्रेटेड होते हैं, तो उनको डाइल्यूट करके आईवी चढ़ाने के लिए, आईवी देने के लिए हम एनएस का Use करते हैं। मतलब एनएस में उसको मिला देते हैं तो डाइल्यूट हो जाता है और आसानी से उसे हम आईवी दे सकते हैं, ठीक है। तो कुछ इंजेक्शन्स के लिए, कुछ मेडिसिन्स को आईवी देने के लिए एनएस का Use किया जाता है। दूसरा, क्योंकि मैंने आपको बताया कि एक्सीडेंट में क्या होता है कि वाटर लॉस होता है तो वहाँ पे इसको दिया जाता है। और दूसरी चीज़, आगे जब मैं आपको DNS बताऊंगा तो उसमें बताऊंगा कि वो एक्चुअली ग्लूकोज होता है, डेक्सट्रोज होता है, तो उसको डायबिटिक पेशेंट में नहीं दे पाते हैं। तो अगर मान लीजिए किसी ऐसे व्यक्ति का डिहाइड्रेशन हुआ है जिसके अंदर ग्लूकोज की मात्रा ज़्यादा है, कुल मिला के जिसको डायबिटीज़ है, तो उसको एनएस ज़्यादा देते हैं, एनएस उसको ज़्यादा प्रेफर करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं DNS पे। देखिए, अगर DNS की अगर हम बात करें तो DNS को हम बोलते हैं डेक्सट्रोज नॉर्मल सलाइन। वास्तव में इसको बोला जाता है ग्लूकोज। आपने सुना होगा कि ग्लूकोज चढ़ाया जा रहा है, डॉक्टर्स के यहाँ गए, उनके यहाँ ग्लूकोज चढ़ा, ये किया वो किया, ठीक है। तो उनको अगर डेक्स ये चढ़ाया जाता है, मतलब आईवी दिया जाता है DNS, तो उसको बोलते हैं ग्लूकोज देना। तो DNS की बात करें तो एक्चुअली ये नॉर्मल सलाइन होता है, एनएस होता है, और एनएस में मतलब 100 एम एल एनएस में अगर हम 5 ग्राम डेक्सट्रोज मिला देते हैं तो उसे हम बोलते हैं DNS, जिसको हम कहते हैं डेक्सट्रोज नॉर्मल सलाइन, ओके। तो 5 ग्राम मिला रहे हैं, 5 ग्राम पे आप ध्यान दीजिएगा, बहुत ज़रूरी है। यूजेज इसका कहाँ पे होता है, मैंने बताया था कि पहले कि डिहाइड्रेशन में इसका Use होता है, डिहाइड्रेशन में Use होता है। अच्छा, दूसरी चीज़ हाइपोग्लाइसीमिया में Use होता है। हाइपोग्लाइसीमिया का मतलब क्या होता है? हाइपो का मतलब कम हो जाना, ग्लाइसीमिया का मतलब ग्लूकोज। जब बॉडी के अंदर ग्लूकोज की मात्रा की कमी हो जाती है तब उसे बोलते हैं हाइपोग्लाइसीमिया। तो जो DNS है उसमें क्योंकि डेक्सट्रोज है, कहने का मतलब ग्लूकोज है, तो उसको हम चढ़ा अब देते हैं किसको, ऐसे पेशेंट को जिसको हाइपोग्लाइसीमिया है, ठीक है। उसके बाद इसको हम इंसुलिन शॉक में भी Use करते हैं। What is insulin shock? Insulin shock क्या होता है? तो इंसुलिन कभी कभी जब हम खाना नहीं खा रहे होते हैं और हमारे बॉडी के अंदर बन रहा होता है, तो हमारे बॉडी का जो नॉर्मल ग्लूकोज होता है उसके लेवल को कम कर देता है, ठीक है। उस ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में चेंज कर देता है, तो ग्लूकोज हमारे बॉडी के अंदर कम हो जाता है। तो ऐसी कंडीशन में होता क्या है भैया कि ग्लूकोज अचानक से बहुत कम हो जाता है, ठीक है। तो इसे बोलते हैं इंसुलिन शॉक, इंसुलिन की मात्रा बढ़ गई होती है। तो क्योंकि अगर हम DNS देंगे किसी को तो ग्लूकोज की मात्रा अंदर जाएगी, डायरेक्टली अंदर जाएगी, और क्योंकि आईवी जब देते हैं तो अचानक से पहुंचती है तो ढेर सारी मात्रा हो जाएगी, तो उससे हमें फ़ायदा होगा, ठीक है। अभी बात समझ में आया होगा कि इंसुलिन शॉक क्या है और इंसुलिन शॉक में हम DNS क्यों देते हैं। दूसरी चीज़, एक कॉशंस हमें बरतना पड़ता है, एक चेतावनी लिखी होती है कि इसे हम डायबिटिक पेशेंट में Use नहीं कर सकते, ठीक है, सही बात है, क्योंकि ग्लूकोज को बढ़ाने के लिए DNS का Use कर रहे हैं यार, अगर उसको हम पेशेंट, ऐसे पेशेंट को दे देंगे जिसमें ग्लूकोज की मात्रा पहले से ज़्यादा है तो उसमें तो और ग्लूकोज बढ़ जाएगा, ठीक है, इसलिए ध्यान देते हैं इस चीज़ का। अब देखिए, कभी-कभी चीज़ें आती हैं कि D5 क्या होता है, D10 क्या होता है, D25 क्या होता है, तो एक्चुअली DNS ही होता है। DNS में डेक्सट्रोज की मात्रा अगर पाँच ग्राम है, ठीक है, सौ एम एल में, सौ एम एल एन एस में पाँच ग्राम है तो उसे क्या बोलेंगे, उसे बोलेंगे D5। दस ग्राम है तो D10, पच्चीस ग्राम है तो उसे डी ट्वेंटी फाइव। अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देने वाली होती है, ज़्यादातर क्या यूज होगा, D five, D ten. D twenty five rare case में यूज होता है जब ऐसी स्थिति हो जाती है कि ग्लूकोज के बिना आदमी की मौत हो जाएगी अचानक से इमीडिएट। अगर किसी के अंदर बॉडी के अंदर इंसुलिन शॉक लग गया और ग्लूकोज की मात्रा बहुत ज़्यादा कम हो गई तो उसको बचाने के लिए डी ट्वेंटी फाइव का यूज किया जाता है नॉर्मली, ठीक है। और रेयरली कभी कभार ऐसे जो है इमरजेंसी में ही इसका यूज किया जाता है और कॉमनली इसका यूज नहीं किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम अगले सोल्यूशन पे जो कि ज़्यादातर यूज किया जाता है डॉक्टर्स के द्वारा, वो क्या है, वो है RL। RL मतलब रिंगर सोल्यूशन। रिंगर सोल्यूशन को हम हार्ट्समैन सोल्यूशन भी बोलते हैं और इसे सोडियम लैक्टेट सोल्यूशन भी बोलते हैं और रिंगर लैक्टेट सोल्यूशन भी बोलते हैं। ये ज़्यादातर यूज किया जाता है, ठीक है। अब RL में होता क्या क्या है, RL में सोडियम, एक चीज़, ये जितने भी आप आईवी फ्लूइड पढ़ रहे हैं वो वाटर फॉर इंजेक्शंस के द्वारा बनाए जाते हैं, ठीक है। उसमें डाइल्यूशन के लिए वाटर फॉर इंजेक्शन होता है, तो उसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं, देखिए सोडियम लैक्टेट होता है, सोडियम क्लोराइड होता है, पोटेशियम क्लोराइड होता है, कैल्शियम क्लोराइड होता है। ये चार चीज़ पाई जाती है RL में, ठीक है। ये चार चीज़ घुली होती है और इसमें अगर इसको किसी को देंगे तो अगर उसके अंदर किसी भी चीज़ के किसी भी इलेक्ट्रोलाइट की कमी है तो उसको पूरा कर देगा ये, ठीक है। तो, तो ज़्यादातर यूज किया जाता है। कहाँ कहाँ इसका यूज किया जाता है, तो सबसे पहली चीज़ तो डिहाइड्रेशन में इसका यूज किया जाता है। हर जगह हर सोल्यूशन का यूज अभी तक डिहाइड्रेशन में किया जा रहा है। दूसरी चीज़ यूज्ड इन बर्न, बर्न में इसका यूज किया जाता है। बर्न में होता क्या है जानते हो, बर्न में वाटर लॉस होता है, डिहाइड्रेशन होता है, तो डिहाइड्रेशन में ही इसका यूज हो रहा है। उसके बाद एक्सीडेंट में यूज होता है। एक्सीडेंट में भी आपका ब्लड बह जाता है, तो जब ब्लड बह जाएगा, हेमरेज हो जाएगा, तो होता क्या है कि पानी की कमी हो जाती है, इलेक्ट्रोलाइट्स कम हो जाते हैं, तो उसकी मात्रा को पूरा करने के लिए ये चीज़ दी जाती है, ठीक है। दूसरी चीज़, जब कभी किसी किसी को चक्कर वक्कर आता है तब इसका यूज किया जाता है। हाइपोटेंशन में इसका यूज किया जाता है, जब ब्लड प्रेशर कम होता है तो उसको बढ़ाने के लिए इसका यूज किया जाता है रिंगर सोल्यूशन का। ये बात समझ में आ गई होगी कि रिंगर सोल्यूशन का यूज कहाँ कहाँ पे होता है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अभी तक आपने देखा कि जितने भी सोल्यूशन हमने बताए हैं वो सारे सोल्यूशन डिहाइड्रेशन में यूज किए जाते हैं, जब हमारे बॉडी के अंदर पानी की कमी हो जाती है, इलेक्ट्रोलाइट्स कम हो जाते हैं। अब एक ऐसा सोल्यूशन आ रहा है जिसका हम यूज अलग तरीके से करते हैं, ये है मैनिटॉल सोल्यूशन। मैनिटॉल सोल्यूशन को हम ऑस्मोटिक डायूरेटिक बोलते हैं। ये एक प्रकार का वीक डायूरेटिक होता है जिसको अगर हम मैनिटॉल, आपने कभी ना कभी नाम सुना होगा अगर आपने फार्मेसी करी है तो, तो ये जो सोल्यूशन होता है एक्चुअली मैनिटॉल जो होता है वो अगर हम माउथ से लेते हैं तो एब्जॉर्बेबल नहीं होता है, एब्जॉर्ब नहीं हो पाता है, तो इसे आईवी दिया जाता है। तो ज़्यादातर 10 ग्राम और 20 ग्राम में आते हैं मैनिटॉल सोल्यूशन, मतलब 100 M L water for injection में मैनिटॉल घुला होता है 10 ग्राम या 20 ग्राम, मतलब 10% और 20%, ठीक है। मैनिटॉल सोल्यूशन को ऑस्मोटिक डायूरेटिक बोला जाता है। और डायूरेटिक क्या होता है ये पहले से ध्यान से सुन लीजिएगा।
डायूरेटिक जो होते हैं ये इन्हें हम बोलते हैं कि ये ऐसे पदार्थ होते हैं जो हमारी यूरिन की यूरिन फॉर्मेशन के मैकेनिज्म को बढ़ा देते हैं। बात समझ में आई कि मतलब डायूरेटिक एक ऐसे पदार्थ होते हैं या ऐसी दवाएं होती हैं जो हमारे यूरिन की मात्रा को बढ़ाती हैं, ठीक है। अभी आप समझ में आई बात कुछ कि नहीं? मतलब अगर हम इसको किसी को आईवी देंगे तो होगा क्या कि उसमें यूरिन की मात्रा बढ़ जाएगी। अब यूरिन की मात्रा बढ़ जाएगी तो इसका मतलब क्या होगा कि उसके अंदर से पानी का लॉस होगा, क्योंकि जितनी बार वो यूरिन जाएगा पानी निकालेगा तो उतनी मात्रा में पानी बाहर निकलेगा। तो ये सोल्यूशन हमें क्यों कब दिया जा रहा है? जब हमारे बॉडी के अंदर पानी की मात्रा बढ़ जाती है तब हमें मैनिटॉल सोल्यूशन दिया जाता है, जिससे उस पानी की मात्रा को हम बाहर निकालें। हमारे किडनी के फंक्शन को ये बढ़ा देता है, ठीक है। तो हमारी किडनी का फंक्शन बढ़ता है तो हमारे अंदर यूरिन की मात्रा बढ़ती है, और यूरिन की मात्रा बढ़ती है तो उसको बाहर निकालना ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि उसको बाहर निकालेंगे तो पानी की कमी होगी हमारे अंदर और ये हमारे लिए फ़ायदेमंद होता है। तो अभी तक जितना हमने पढ़ा वो सभी डिहाइड्रेशन में दिया जाता है, जबकि ये पानी की जब अधिकता हो जाती है बॉडी के अंदर तब दिया जाता है, ठीक है। तो देखो ये जो मैनिटॉल सोल्यूशन है ये कहाँ कहाँ पे यूज किया जाता है, ये डायूरेटिक की तरह यूज किया जाता है, ये तो आपको पता है। ये ओलिगो यूरिया में यूज़ किया जाता है। जब ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिसमें होता क्या है कि कभी-कभी यूरिन की मात्रा बहुत कम हो जाती है। जब यूरिन की मात्रा बहुत कम हो जाती है तब यूरिन की मात्रा को बढ़ाने के लिए मैनिटॉल सोल्यूशन दिया जाता है, ठीक है। अब यूरिन की मात्रा कम होगी तो उससे नुकसान होगा, उससे आपके ब्लैडर में इन्फेक्शन हो सकता है इत्यादि बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, पत, पथरी जिसको स्टोन बोलते हैं वो हो सकता है। तो इसलिए यूरिन की पर्याप्त मात्रा होनी चाहिए, तो उसको बनाने के लिए हम मैनिटॉल सोल्यूशन देते हैं। दूसरा, इसको हम यूज करते हैं ओएडेमा में। ओएडेमा का मतलब जानते हैं क्या होता है? ओएडेमा कई प्रकार का हो सकता है, जैसे सेरेब्रल ओएडेमा होती है या ऐसे बहुत प्रकार का ओएडेमा हो सकता है। ओएडेमा में हमारे बॉडी के अंदर कहीं ना कहीं फ्लूइड जमा हो जाता है। फ्लूइड का मतलब तरल पदार्थ जमा हो जाता है, जिससे हमारी बॉडी में सूजन आ जाती है। जैसे हाथ में जमा हो गया तो हाथ में सूजन आ जाएगी, स्वेलिंग हो जाएगी। आँखों में जम जाता है, दिमाग में जम जाता है पानी, तो उस पानी को, उस वाटर को बाहर निकालने के लिए मैनिटॉल सोल्यूशन का यूज किया जाता है, ठीक है। मतलब ओएडेमा को ख़त्म करने के लिए मैनिटॉल सोल्यूशन का यूज किया जाता है। कभी-कभी जब हमारा इंट्रा आक्यूलर प्रेशर जो होता है वो बढ़ जाता है। इंट्रा आकुलर प्रेशर का मतलब होता है आंखों के अंदर में जब लिक्विड होता है उसकी मात्रा जब बढ़ जाती है तब भी हम मैनिटॉल सोल्यूशन का यूज करते हैं। वो भी एक ओएडेमा का प्रकार है। इसमें क्या होता है कि हमारे आई बॉल्स में जब पानी ज़्यादा भर जाएगा तो होगा क्या कि हमारी आंखें खराब हो सकती हैं, अंधापन आ सकता है, ये सारी चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है। तो उसको ख़त्म करने के लिए, क्योंकि वो पानी जो एक्स्ट्रा है उसको बाहर निकालने के लिए मैनिटॉल सोल्यूशन दिया जाता है। तो अभी आपको बात समझ में आई होगी कि मैनिटॉल सोल्यूशन का यूज कहाँ कहाँ पे करते हैं।
दोस्तों ये कुछ ऐसे सॉल्यूशंस थे जो कि कॉमनली यूज किए जाते हैं डॉक्टर्स के द्वारा हॉस्पिटल में, इस वजह से ये सारी बातें मैंने आपको बताई हैं। बहुत छोटा सा वीडियो बना है, बहुत नॉर्मल सा वीडियो बना है ये, तो अगर इसका रिस्पांस अच्छा रहेगा वीडियो पे तो ये चीज़ मैं आपको और ज़्यादा डिटेल में बता दूंगा। हर सोल्यूशन का अलग-अलग वीडियो बना दूंगा कि किस प्रकार से सोल्यूशन होते हैं और क्या यूजेस इनका होता है, क्या कॉशंस रखनी चाहिए हर सोल्यूशन देने के लिए और क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट्स इत्यादि हो सकते हैं, ये सारी चीज़ें बना दूंगा। बस इसका रिस्पॉन्स एक बार देख लेते हैं। दोस्तों अगर ये आपका वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो भी कर लीजिएगा। Thank you.